दोस्तों गर आप इस श्रेश ऐयर को एक बहतरी बले बाज बांते तुमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा और इसमें भारत की और से सबसे शांदार खेल का प्रदशन करके दिखाया श्रेश ऐयर ने जिनोंने एक बार फिर से अपने पहले डिस मुकाबले में संख़श में बड़ी भारती टीम को संभाल कर शांदार बल्ले बाजी का प्रदशन करके दिखाया और उनकी इस शांदार बल्ले बाजी पर उनकी प्रेमिका निकता शिव ने उनकी जमकर प्रशंसा की है शरी दोस्तों आपको बताते हैं क्या कहा श्रीयश एर की गल्फ्रेंड ने उनकी प्रशंसा करते हुए लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या लगता है कि क्या भारती टीम इस पहले टिस्ट मुकाबले को जीतने में कामयाम हो पाईगी या फिर नहीं इस बात का जवाब में नीचे कॉमेंट सेक्षिन में जरूर दीजेगा शुबमन गिल और मैंक अगरवाल ये सबी न्यूजिलेंड के सामने पूरी तरह से संगश करते हुए नजर आ रहे थे और उनके सामने घुटने टेकने पर मजबूर थे लेकिन वही दोस्तो एक बार फिर से इस मुकाबले में दूसरी पारी में भी जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रदशन करते हुए ऐसे उमीद बने हुए थे जो भारती टीम को इस बूरी परिस्थिती से बाहर निकालने में सक्षम थे जिससे भारती टीम ये मुकाबला जीत तकती है अगर वो इस मुकाबले में ऐसी जबरदस पारी ना खेलते तो शायद भारती टीम अब इतनी अच्छी परसिती में ना आती जिसके बाद आप भारती टीम इस मुकाबले को जीतने के कगार पर पहुँच चुकी है अपने बयान में कहा कि भारत और नियूजिलैंड के बीच में खेले जा रहे पहले टिस मुकाबले में भारती टीम ने बहदी शांदार खेल का प्रोदेशन करके दिखाया जिसे देखकर तो एक बार फिर से यह बात थाबित हो जाती है कि भारती टीम नियूजिलैंड से कई उना बहतरी टीम है और वो भारती टीम के प्रदर्शन को देखकर काफी खुश है लेकिन लेकिन सबसे ज़्यादा खुशी उनको इस बात की है कि उनके लवर श्रेश आयर ने इस मुकाबले में अपने डेब्यू करा और अपने पहले ही टेस्ट मुकाबले में इतनी शांदा शतक बनाने में कामियाब रह सकेंगे और इसी तरीके से भारती टीम को पहला टेस्ट जिताने में श्रेश आयर का सबसे बड़ा और एहम योगदान होगा उन्हें ऐसा लगता है कि अभी तो श्रेश आयर के करियर की मातर शुरुवात है जिसमें उन्होंने अभी से इतना बैतरीन खेल का प्रदर्शन करना शुरू कर दिया लेकिन दोस्तों श्रेश आयर की गल्फेंड निकेता श्रिव के बयान को सुनकर आप सभी को क्या लगता है कि क्या श्रेश आयर की शांदार पारी भारती टीम को जीत हासल करवाने में कामियाब हो पाईगी या फिर नही इस बात का जबाफ में नीचे कोवन शेक्षन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चनल को